आज की इस वीडियो में हम लोग MSP के ऊपर बात करेंगे। आजकल जो कलेश चल रहा है फार्मर्स वर्सेस गवर्नमेंट के बीच में, इसको भी समझेंगे कि फार्मर आखिरकार डिमांड कर क्यों रहे हैं MSP की। मोर देन 50% फार्मर्स को जो protest कर रहे हैं उनको ये नहीं पता हो कि MSP वो जिसके बारे में लड़ाई कर रहे हैं वो है क्या।
ये बताइए MSP क्या है?
MSP
फुल फॉर्म क्या है?
ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਤਾਂ ਜੀ ਉਹ ਆ ਕੀ ਨਾ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ।
ये जो MSP है, जैसे आग नहीं लगाने देते, ये उसका केस डाल देते हैं।
तो चलो आज की इस वीडियो से हम लोग MSP का डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि MSP है क्या। देखो भाई, MSP को अगर मैं कंपेयर करूं MRP से, तो MRP आपने बहुत कॉमनली सुना होगा क्योंकि MRP पे हम लोग सामान खरीदते हैं। सपोज करो बाजार में आप जा करके एक हगीज का पैकेट लेकर आए, अब वो हगीज का पैकेट दस रुपए का आता है। अगर दस रुपए के बाद अगर वो दुकानदार हमारे से प्राइस चार्ज करेगा तो हम उसे गुस्से से देखेंगे और उसको दो चार बातें भी सुना जाएंगे,
कायर, डरपोक।
क्योंकि इसका मैक्सिमम प्राइस तो दस रुपए, वो ज्यादा कैसे चार्ज कर सकता है। ऐसे ही ठीक MSP भी है। अब MSP क्या है कि एक मिनिमम प्राइस है जो कि गवर्नमेंट ने गारंटी दी है फार्मर्स को, इस प्राइस के नीचे कभी इसका प्राइस जाएगा नहीं, अगर जाएगा नहीं तो सीधा सीधा गवर्नमेंट फार्मर से उस क्रॉप्स को खरीद लेगी उस MSP पे। मतलब एक एग्जांपल से अगर इसको समझते हैं, सपोज करो ये गेहूं है। अब फार्मर गेहूं उगाने जाएगा तो सबसे पहले मार्केट में प्राइस चेक करेगा। सपोज करो मार्केट में तीन सौ रुपए क्विंटल प्राइस चल रही है। अब फार्मर ने उगा दिया, गवर्नमेंट ने MSP डिक्लेयर कर दी टू फिफ्टी रुपीज पर क्विंटल। अब फार्मर ने उगा लिया, प्राइस मार्केट में हो गया वन फिफ्टी रुपीज पर क्विंटल। अब फार्मर देखेगा कि ढाई सौ रुपए गवर्नमेंट ने मिनिमम प्राइस की गारंटी दी है और मार्केट में चल रहा है वन फिफ्टी रुपीज पर क्विंटल, तो फार्मर से डायरेक्टली गवर्नमेंट प्रोक्योर कर लेगी थ्रू एफसीआई। एफसीआई मतलब फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। ये, ये समझ आ गया कि MSP होता क्या है। और अगर मैं बात करूं MSP की शुरुआत हुई कब थी, नाइनटीन सिक्सटीज में एल के झा कमेटी ने इसको ये बस इकोनॉमिक पॉलिसी के रूप में इंप्लीमेंट किया था उस टाइम पे। चलो हम लोग अब समझते हैं कि इसके फायदे और इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं हमारे और आपके लिए। तो चलो पहले फायदे से शुरू करते हैं। सबसे पहला फायदा क्या है, ये फार्मर को एक गारंटी प्रोवाइड करवाता है कि पर्टिकुलर लेवल के नीचे उसके क्रॉप्स के जो प्राइसेस है वो नहीं जाएंगे। तो सबसे पहले फायदा क्या हो गया कि फार्मर को गारंटी हो गई। दूसरी बात है, फार्मर की इनकम बढ़ाने के लिए एक एज अ टूल इंप्लीमेंट किया गया था, क्योंकि फार्मर अंग्रेजों के टाइम पे बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट हुआ था। तीसरा फायदा क्या है इसका, देखो भाई, गवर्नमेंट 24 कमोडिटीज पे MSP डिक्लेयर करती है, जिसकी लिस्ट आपके सामने स्क्रीन पर भी आ रही है। मतलब गवर्नमेंट इन 24 कमोडिटीज पे मिनिमम गारंटी देती है, मिनिमम प्राइस देती है, इसके नीचे जो आपकी कमोडिटी है वो कोई नहीं खरीदेगा। मतलब ये मिनिमम प्राइस है। गवर्नमेंट को इन 24 कमोडिटीज में जिसकी भी क्वांटिटी ज्यादा प्रोड्यूस करवानी होती है उस पर ज्यादा MSP डिक्लेयर कर देती है, जिससे कि फार्मर मोटिवेट होकर के वही पर्टिकुलर कमोडिटी ही ज्यादा उगाते हैं। तो जिससे हमें फायदा क्या होता है, जिस चीज में हम लोग लैक कर रहे हैं, जिस चीज की कमी हमारे देश में है, वो उस लेवल, बैलेंसिंग लेवल तक आ जाती है। चौथा फायदा है फूड सिक्योरिटी। मतलब आप लोगों ने देखा होगा पीडीएस में गवर्नमेंट राशन बांटती है।
अब वो राशन गवर्नमेंट प्रोक्योर तो फार्मर से ही करती है ना। अब वीट और राइस सबसे ज्यादा उगाया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा फार्मर से, क्योंकि पीडीएस सिस्टम के अंदर ही वीट और राइस सबसे ज्यादा दिया भी जाता है। तो एमएसपी डिक्लेयर करने से हमारे इंडिया का फूड सिक्योरिटी सिस्टम मजबूत होता है, क्योंकि क्योंकि हम और आप जैसे लोग तो अफोर्ड कर लेते हैं, उनका क्या जो लोअर इनकम लेवल है उनको गवर्नमेंट राशन कार्ड इशू करती है और उसके हिसाब से वो लोग अपना फेयर प्राइस शॉप से जाकर के राशन ले आते हैं। पर इसमें भी काफी सारे लूप होल्स हैं, आपको भी पता ही है हमारे राशन सिस्टम के अंदर। हम लोगों ने इसके फायदे समझ लिए, अब हम समझते हैं कि इसके नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं हमारी और आपकी जेब के ऊपर। सबसे पहले आप ये साइकिल समझिए कि अभी प्रेजेंटली लगभग सात से आठ लाख करोड़ रुपए खर्च करती है फार्मर से एमएसपी पे फार्म प्रोड्यूस प्रोक्योर करती है, जिसमें कि सबसे ज्यादा क्वांटिटी वीट और राइस की है। मतलब गवर्नमेंट सबसे ज्यादा वीट और राइस को प्रोक्योर करती है, क्योंकि हमारे राशन शॉप्स के अंदर सबसे ज्यादा चावल और गेहूं ही दिए जाते हैं। अब फार्मर्स डिमांड कर रहे हैं कि हमसे 24 की 24 क्रॉप्स ही एमएसपी पे सारी खरीदो। सारी का मतलब है जितना भी ये प्रोड्यूस करे गवर्नमेंट ऑब्लाइड हो जाएगी इस लॉ से कि गवर्नमेंट को सारे के सारा प्रोड्यूस, एक सिंगल दाना तक गवर्नमेंट को इनसे खरीदना पड़ेगा, जो कि गवर्नमेंट को कॉस्ट पड़ेगा 18 से 20 लाख करोड़ रुपए। मतलब आप समझ रहे हैं आप लोग, लास्ट बजट हमारा 35 टू 40 लाख करोड़ था, इसमें से ह्यूज अमाउंट सिर्फ एमएसपी में ही चला जाएगा। तो सरकार अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर के जो प्रोजेक्ट्स है या बेसिक लेवल पे जो प्रोजेक्ट्स है उसको कैसे फुलफिल करेगी? आधे से ज्यादा अमाउंट चला जाएगा गवर्नमेंट का इन फार्मर से इस प्रोड्यूस को प्रोक्योर करने में। तो बाकी जो पैसा है, मतलब एक तरीके से ये बर्डन होगा सरकार के ऊपर। फिर दूसरा पॉइंट है, एमएसपी के बढ़ाने से जो मिनिमम वैल्यू है उस फार्म प्रोड्यूस की बढ़ जाएगी। अब जब वो मिनिमम वैल्यू बढ़ जाएगी और गवर्नमेंट उस वैल्यू पे प्रोक्योर करेगी, तो जब गवर्नमेंट ओपन मार्केट में इनको सेल करेगी तो वो भी महंगे दाम पे सेल करेगी। जब ओपन मार्केट में महंगा जाएगा तो हमारी जो आसपास की राशन शॉप्स है, जो होलसेलर की शॉप्स है, उन पे महंगा आएगा। उन पे महंगा आएगा तो जिससे हम लोग सामान लेते हैं रिटेलर से, उन पे भी महंगा आएगा और फिर अल्टीमेटली हमें भी वो चीज महंगे पड़ने वाली है जिस जिस पे भी एमएसपी दी जाएगी। तो एमएसपी के कुछ फायदे हैं तो नुकसान भी है, और सबसे बड़ा नुकसान ये कि महंगाई का जो रेट है टू डिजिट से इंक्रीज हो जाएगा इसमें। तो आप और हम क्या तैयार हैं इस दोगुनी महंगाई के लिए? बिल्कुल भी नहीं ना। फार्मर्स की डिमांड ये एक्चुअल में फीसिबल नहीं लगती है, क्योंकि स्पेशली आज भी जो गवर्नमेंट खर्चा करती है एमएसपी में, उसमें 50 टू 60 परसेंट सिर्फ पंजाब के किसानों को मिलता है, और प्रोटेस्ट भी पंजाब के किसान ही कर रहे हैं। It seems that they are politically organised. इनकी तीसरी डिमांड ये भी है कि इंडिया अपने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मतलब डब्ल्यूटीओ से सारे रिश्ते खत्म कर ले। वाह, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया डिमांड हो तो ऐसी है। इनको लगता है मुझे ये वाली स्कीम चाहिए जो राहुल गांधी जी ने बोली थी।
ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा।
बड़ा हरामी हो बेटा।
मुझे लगता है ये जो प्रोटेस्टर्स है वो आलू से सोना बनाने के लिए ही आए हैं यहाँ पर, क्योंकि भाई इनकी कुछ डिमांड है वो जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। यार ये बताओ कैसे पॉसिबल है? डब्ल्यूटीओ से हम लोग रिश्ते खत्म कर लेंगे तो हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो जाएगा बिल्कुल ही। और यही हालात 1990s में हो गई थी यार, इंडिया पे सिर्फ एक हफ्ते का पेट्रोल के ही फॉरेन रिजर्व था, और हमारे यहाँ इतनी सफिशिएंट क्वांटिटी में ऑयल के रिजर्व तो है नहीं जो कि इंडिया अपनी डिमांड फुलफिल कर सके। हम लोगों को तो इम्पोर्ट करना ही पड़ता है ना पेट्रोल, और इम्पोर्ट करने के लिए हमें डॉलर चाहिए, तो वो डॉलर कहाँ से आएंगे? ट्रेड से ही आएंगे ना यार। और दूसरी बात, इतना तैयार हो गए तो लड़कियां शादी में नहीं जाती हैं।
दुल्हन के जैसा ही मेकअप और बहुत सुंदर सा मेकअप।
कैसे उन्हें ये समझाए सजनिया के मन।
जितना कि ये प्रोटेस्टर्स तैयार होके आए हैं। भाई साहब जेसीबी ले आए हैं, प्रोक्लेन मशीन ले आए हैं। अबे तुम जंग लड़ने थोड़ी आ रहे हो भाई, protest करने आ रहे हो तो चुपचाप आके शांति से जंतर मंतर में बैठ के अपनी डिमांड फुलफिल करवाओ ना। इससे दिल्ली वालों को भी बहुत परेशानी हो रही है, आना जाना ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम सारा ठप हुआ पड़ा है, जिससे कि स्कूल वाले बच्चों को भी प्रॉब्लम हो रही है। तो चलो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने काफी MSP के बारे में समझा। ये वीडियो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू था रिगार्डिंग द farmer protest. आपका ओपिनियन कुछ भी हो सकता है, मैं इस वीडियो से किसी को हर्ट नहीं करना चाहता। तो आप शायद इसको फेवर करो या फेवर ना भी करो, पर जो डिमांड है वो एक्चुअली में फीजिबल नहीं है, क्योंकि ये डिमांड काफी हार्श है, काफी नुकसान पहुंचा सकती है सरकार के बजट के ऊपर और, और हमारी और आपकी जेब के ऊपर भी। तो चलो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। और जाते जाते इस वीडियो को भी चेक करें। इस वीडियो में मैंने इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन को दिखाया, अंग्रेजों के आने से पहले के इंडिया में हालात कैसे थे और उनके जाने के बाद कैसे हालात थे। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care, see you soon.